हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम GEOGRAPHY का 9th chapter जिसका नाम है ट्रेड, इसके हम क्वेश्चन करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिले। एंड इससे पहले मैंने बाकी चैप्टर्स के क्वेश्चन दे दिए, सारे सब्जेक्ट के भी दे दिए, अगर वो आप नहीं देखो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया, उस पर आप क्लिक करोगे तो 9th स्टैंडर्ड के सारे आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे। ओके, तो चलो भी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है आपको, पहला देखो क्या है, पहला आपको है classify the trade taking place between following regions. एक है आपको MAHARASHTRA एंड पंजाब। तो देखो ये आपका क्या रहेगा, ये रहेगा आपका डोमेस्टिक ट्रेड, ठीक है, डोमेस्टिक ट्रेड मतलब अगर विद इन द कंट्री है तो हम उसको डोमेस्टिक ट्रेड बोलते हैं। बी क्या है इंडिया एंड जापान, तो ये हो गया इंटरनेशनल ट्रेड, ठीक है। फिर आपका है देखो, अ, लसालगांव एंड पुणे, ये आपका रहेगा डोमेस्टिक ट्रेड। ये देखो मैंने ये ट्रेड, यहाँ पे ट्रेड आपको लिखना है। फिर क्या आपको डी क्या है चाइना एंड कनाडा, ये भी आपका इंटरनेशनल ट्रेड यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है, इंटरनेशनल ट्रेड। ई क्या आपका इंडिया एंड यूरोपियन यूनियन, यहाँ पे आपको क्या लिखना है इंटरनेशनल ट्रेड, यहाँ पे आपको ट्रेड लिख देना है, ठीक है, ये सब जगह ट्रेड आएगा। ओके, आगे देखो आपको क्या है, सेकंड क्या है, क्वेश्चन टू आपको write the correct word import और एक्सपोर्ट फॉर द फॉलोइंग। ए क्या है India buys crude oil from the Middle East Asian countries, ये क्या हो गया, ये हो गया इंपोर्ट। बी क्या है wheat is sent to Asian countries from Canada, ये हो गया एक्सपोर्ट, ठीक है। सी क्या है Japan sends machine parts to APC countries, ये क्या हो गया, ये हो गया एक्सपोर्ट, ठीक है। आगे देखो आगे क्या है, थर्ड में क्या है आपको, थर्ड में है correct and rewrite the wrong statement. ये क्या है India is a self sufficient country, ये रॉन्ग है, ठीक है। और इसका जो राइट स्टेटमेंट आएगा क्या आएगा देखो India is not a self sufficient country, ठीक है। बी क्या है देखो the place where there is excess production does not have demand for those products, ये क्या है, ये रॉन्ग है। और इसका जो राइट स्टेटमेंट आएगा क्या है देखो, फिर सी क्या है देखो आपका international trade processes are easier than local trade, ये आपका रॉन्ग है। और जो आपका राइट स्टेटमेंट क्या रहेगा देखो international trade processes are relatively difficult than local trade. D क्या आपको देखो SAARC works towards economic development and enhancing the social and cultural harmony of the South East Asian countries, ये आपका करेक्ट है, ठीक है, ये आपका करेक्ट है। आगे देखते हैं क्या है, यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपका, आपका है identify and write type of trade. पहला क्या है देखो आपका Srushti brought sugar from the grocery shop, ये आपका क्या रहेगा, ये आपका रहेगा रिटेल ट्रेड। देखो इस साइड में मैंने सब आंसर्स डाल दिए एबीसीडी के। बी का क्या है देखो the traders from Surat bought cotton from the farmers of MAHARASHTRA, ये आपका क्या रहेगा देखो होलसेल ट्रेड। सी क्या है Sameer has exported pomegranates from his farms to Australia, ये आपका क्या आएगा इंटरनेशनल ट्रेड।
डी क्या आपको देखो, Sada Bhau bought ten sacks of wheat and five sacks of and five sacks of rice from market yard for selling in his own shop. ये आपका क्या रहेगा, ये रहेगा होलसेल ट्रेड, ठीक है। चलो आगे देखो, अभी आगे क्या है आपको, फिफ्थ है आपका write short, write answers in short. पहला ये क्या है, create a flow chart, create a flow chart showing the types of the trade. इसका आपका पेज नंबर जो आंसर है पेज नंबर 69 पर है, ठीक है। तो चलो पेज नंबर 69 पर चलते हैं। पेज नंबर 69 पर, तो यहाँ पे देखो, ये देखो ये आपका आंसर है। ऐसे आपको लिखना है टाइप्स ऑफ ट्रेड, ऐसे आपको फ्लो चार्ट बनाना है, टाइप्स ऑफ ट्रेड। उसके देखो इसको आपको दो में डिवाइड करना है, on the basis of the quantity of goods. Second का आपका रहेगा on the basis of the extent of trade region. फिर इसमें फर्स्ट वाले में आपको दो पार्ट आएगा, होलसेल ट्रेड, रिटेल ट्रेड। अब सेकंड में आपको दो पार्ट आएगा क्या, domestic internal trade, international external trade, ठीक है। ऐसे आपका हो जाएगा। आगे देखो, चलो आगे क्या है, यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है। बी क्या आपका, explain the difference in types of balances of trade. इसका आंसर आपका है, आपका है पेज नंबर 70 पर, ठीक है। तो पेज नंबर 70 पर चलते हैं, पेज नंबर 70 यहाँ पे देखो ये रहा आपका आंसर। क्या है देखो, आपका पहला पॉइंट क्या रहेगा, the difference between the import and export values of a country in a specific period is called balance of trade. Following are the types of balance of trade. तो इसमें देखो पहले आपको क्या रहेगा, when the value of import is more than the value of export it is called unfavourable balance of trade. फिर देखो उसमें आपका नेक्स्ट क्या रहेगा, when the value of export is more than the value of imports it is called favourable balance of trade. फिर आपका लास्ट पॉइंट जो है वो क्या रहेगा, when the value of the export and imports is almost the same it is called balanced balance of trade. ठीक है, यहाँ पे हमारे चैप्टर ये आंसर कंप्लीट हो गया है। आगे देखो आगे क्या है, आगे आपको है बी में क्या दिया हुआ है, बी में है, बी हो गया। अभी देखो सी क्या है, सी में है state the subjectives of, uh, W T O. तो इसका आंसर है पेज नंबर 71 पर, 71 पर देखो यहाँ पे आपका आंसर। तो देखो आपको पहले क्या लिखना है, world trade organisation W T O, फिर उसके नीचे आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं। पॉइंट नंबर, पॉइंट नंबर 1 आपको लिखना है to provide platforms for negotiations in the international trade. Point number 2 आपको लिखना है to handle the difference related to trade. Point number 3 आपका रहेगा monitor the trade policies of, uh, member states. Point number 4 जो आपका रहेगा क्या है, providing technological assistance and training to developing countries. तो यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या है।
डी देखो आपको क्या है, what is the difference between the OPEC and APEC in the terms of their functions. इसका आपका आंसर पेज नंबर 71 पर। तो पेज नंबर 71 पर देखो, यहाँ पे देखो, पहला देखो आपको यहाँ पे ये पॉइंट रहेगा। पहले आपको लिखना है organisation of petroleum exporting countries OPEC। तो इसमें देखो आपको ये तीन पॉइंट लिख देने हैं। पहला पॉइंट रहेगा आपका controlling the international trade of crude oil. Second point है controlling the rates of crude oil production among member states. Third point है maintaining consciousness, consensus in oil export. फिर आपको देखो यहाँ पे Asia Pacific economic cooperation APEC में क्या लिखना है, दो पॉइंट देखो, free trade and economic cooperation in Asian Pacific Ocean region. Second point आपका promoting regional and technical cooperation among members. ठीक है, यहाँ पे हो गया डी। अभी देखते हैं ई में हमको क्या दिया हुआ है। ई में है हमारा, यहाँ पे देखो क्या है, write the functions of the important trade organisation in Asia. इसका आंसर भी पेज नंबर 71 पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखो आपको ई में देखो आपको क्या करना है। ई में आपको देखो ये South Asian association of for regional cooperation जो है S A A R C, फिर क्या association of South East Asian Nations A S E A N, फिर आपका Pacific, Asia Pacific economic cooperation जिस जो ए पी ई सी। तो देखो इसमें आपको ये तीनों लिखने के बाद आपको ये पॉइंट्स भी इसके लिख देने हैं। ये आपको नहीं लिखना है ना ये आपको लिखना है, ठीक है, ये आपको दोनों नहीं लिखना है, सिर्फ ये। और पहले देखो जैसे आप लिखोगे South Asian association for regional cooperation, तो इसमें उसके बाद आप उसके नीचे ये आपको लिख देना। पहला पॉ-, देखो ये पॉइंट्स क्या है, finding satisfactory solution to the common problems faced by the countries in the South Asia, increasing social welfare, raising the living standard and increasing regional cooperation among members state, फिर to remove unrest in South Asia. उसके बाद देखो association of South East Asian Nations, इसमें आपको लिख देना है expanding social and cultural harmony along with economics growth in, uh, S-, Asia, promoting regional peace, promoting tax waivers for trade growth in member states. फिर आपको Asia Pacific economic cooperation APEC, इसके नीचे आपको लिखना है free trade and economic cooperation in Asia Pacific Ocean region, promoting regional and technical cooperation among members. ठीक है, ऐसे आपको लिखना है। चलो अभी आग-, आगे देखते हैं आगे क्या है आपको।
आगे है आपको एफ में what is the important of marketing from farmers point of view. तो देखो इसमें जो आंसर है, इसका आंसर देखो जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये है, क्या है पहला point, in the traditional marketing the farmers use to sell their products in the local market at whatever price available. Since the fruits and vegetables are perishable goods the farmers use to incur losses. Second point है, however the progressive farmers have acquired skills in marketing, they are aware of the trends in market, they produce food grains and fruits as per the international standards. फिर आपका लास्ट पॉइंट जो रहेगा क्या है, now they undertake, uh, grading and packaging of their products, they present the presentation of any product has become indispensable now. ठीक है, ये हो गया है। लास्ट देखो जो लास्ट है आपको क्या है, in the following table export import of some countries in the year 2014-15 is given in million US dollar. Make compound, uh, bar graph of the given statistical information, read the bar diagram carefully and comment upon the balance of the payment of the respective countries. तो इसमें देखो जो आपको लिखना है, देखो जो आपको ये स्क्रीन पे दिख रहा है ये लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब ये अगले वीडियो में आपको टेंथ चैप्टर दूँगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको वीडियो मिले। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। Thank you.